तो hello friends, welcome to my channel Silicon Edge. मेरा नाम सुखविंदर है एंड आज मैं आपको इस laptop को, एचपी के victus laptop को, जिसका मैंने रिसेंटली रिव्यू किया है, इसको अपग्रेड करना दिखाता हूँ। अगर आपको इस पर SSD लगानी है, आपको इस पर रैम इंक्रीज करनी है, आप कैसे कर सकते हो, इसे ओपन कैसे करना है, उसके बाद आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो लाता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। तो मेरे पास ये रैम है, किंगस्टन की सिक्सटीन जी बी रैम है ये डी डी आर फोर। मैं आपको ये दिखाऊंगा इस पर कैसे लगाना है। आपको सबसे पहले laptop को उल्टा कर लेना है और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, laptop को जहाँ भी रखो नीचे सॉफ्ट सरफेस हो, नहीं तो स्क्रैच हो सकते हैं laptop पे। मैं रिकमेंड करूँगा कोई क्लॉथ वगैरह रख के उसके ऊपर रखो। अब बेसिकली आपको सबसे पहले इसके स्क्रूज खोलने हैं। ऊपर आपको चार स्क्रूज दिखते हैं और नीचे चार स्क्रूज मिलते हैं। इस तरह से टोटल आठ स्क्रूज है जो आपको खोलने हैं। तो मैं जल्दी से सब खोल लेता हूँ। अब आपको जब सब स्क्रूज खुल जाते हैं, आपको कोई भी क्रेडिट कार्ड या फिर कोई प्लास्टिक का कार्ड लीजिएगा जो पतला सा कार्ड हो। नॉर्मली मैं अपने केस में अमेज़न का गिफ्ट कार्ड यूज़ करता हूँ, मेरे पास ऐसे ही पड़ा हुआ है तो मैं वो यूज़ कर लेता हूँ। अगर आपके पास कोई पुराना डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड है आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। तो आपको बेसिकली वो इसलिए चाहिए होता है क्योंकि आपको नीचे का बेस अलग करने के लिए आपको थोड़ा प्रेशर डालना पड़ता है। तो अगर आप प्लास्टिक की चीज़ नहीं यूज़ करोगे, आप अगर स्क्रू ड्राइवर से ही करोगे तो आपके laptop में स्क्रैचेस आ सकते हैं। इससे उससे बचने के लिए आप प्लास्टिक का कोई आइटम यूज़ करो। जिनके पास गिटार पिक्स है वो तो बेस्ट है, गिटार पिक्स से बहुत ईजिली खुल जाता है। आपको laptop इस तरह से पकड़ना है और आपको देखिए मेरा जो गिफ्ट कार्ड है अमेज़न वाला, आपको इस तरह से इंसर्ट करना है यहाँ पर। तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ सकता है कि जहाँ पर आपको स्पेस मिल जाए। तो मुझे यहाँ पर स्पेस मिल रहा है तो मैं यहाँ इंसर्ट कर रहा हूँ। उसके बाद आपको उसे नीचे की तरफ ऐसे स्लाइड कर लेना है। एक बार आपको अगर स्पेस मिलता है, आप कार्ड को अंदर इंसर्ट कर लेते हो, आपको बेसिकली उसे पुश करके पूरा इसे एक्सपैंड कर लेना है। तो आपको ये दिख रहा होगा, देखिए लॉक्स खुल रहे हैं, अंदर लॉक्स होते हैं जो अलग हो जाते हैं जब आप इसे इस तरह से पुश करते हो। तो अगर आप देखोगे तो थोड़ा सा देखिए अलग हुआ है, देखिए ये आपको थोड़ा सा अलग होता हुआ नजर आ रहा है। देखिए आप देख रहे होंगे नीचे का पार्ट और ऊपर का पार्ट थोड़ा सा देखिए डिफरेंस आ गया है। इस तरह से आपको टोटल इस तरह के नीचे का बेस खोल देना है। आपको जहां भी स्पेस मिल रहा है कार्ड इंसर्ट करके खींचते जाना है आगे। तो इस तरह से कार्ड डाल के हम इसे खींच लेंगे नीचे से, तो ये नीचे का अलग हो जाएगा।
तो देखिए नीचे का पार्ट अलग हो चुका है। तो आपको आपका laptop दिख रहा है, देखिए अंदर आपका इस तरह से है इसका डिजाइन। दोनों फैंस आपको दिख रहे हैं दोनों साइड, आपको रैम स्लॉट्स यहाँ मिलती हैं, एसएसडी स्लॉट्स आपको दो दिख रही होंगी यहाँ पर। ये जो कॉपर कलर में आपको दिख रहा है वो इन्होंने हीट सिंक दिया हुआ है एसएसडीज के लिए, ताकि आपकी जो एसएसडीज है वो ज्यादा हीट ना हो, तो ये आपका डिसिपेट करने के काम आता है हीट को। तो ये बढ़िया चीज एचपी ने इस पे ये चीज अच्छी की है, क्योंकि गेमिंग laptop उनको पता है कि काफी यूज होगा। सबसे पहले आपको ये करना है कि इसकी बैटरी डिस्कनेक्ट कर लेनी है। नॉर्मली मैं अपने केस में तो बैटरी डिस्कनेक्ट नहीं करता हूँ, लेकिन मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो ये चीज और आपने बाय मिस्टेक स्क्रू ड्राइवर से कहीं टच कर लिया तो आपका laptop शॉर्ट हो सकता है, तो मदरबोर्ड खराब हो सकता है। इसलिए सबसे बेस्ट है आप उसे डिस्कनेक्ट कर लो इस तरह से। दोनों तरफ इस तरह से आपको पुश करना पड़ता है तो ये अलग हो जाता है कनेक्टर। खाली ध्यान रखिएगा ज़्यादा प्रेशर मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा हल्का सा लेफ्ट और राइट का अलग अलग करिएगा तो अलग हो जाएंगे। और आपको कोई मेटल पार्ट यहाँ यूज़ नहीं करना है। तो जब थोड़ा सा ये बाहर आ जाएगा that means disconnect हो गई है बैटरी। उसके बाद आप अपना रैम और ये अपग्रेड कर सकते हो। तो अब जैसे बैटरी डिस्कनेक्ट होगी मैं रैम लगा रहा हूँ। आपको रैम के पिंस देखनी है, पिंस के डिजाइन के हिसाब से इसे इंसर्ट करना है और फिर उसे नीचे की तरफ पुश कर देना, तो वो लॉक हो जाएगी अपने जगह में। इस तरह से ये लॉक हो गई है। अब इस तरह से एसएसडी तो आपको देखनी है। एक एसएसडी तो पहले से लगी हुई है, ये जो लेफ्ट वाली एसएसडी है पहले से लगी हुई है, राइट वाली एम्प्टी है। तो सबसे पहले आपको ये हीट सिंक निकालना है, तो आपको इसे अनस्क्रू करना है, इसके आपको हीट सिंक से बाहर निकाल लेना है। आप देख रहे होंगे यहाँ पर थर्मल पैड्स दिख रहे हैं नीचे में। मैं आपको फॉर टाइम बीइंग इसी की एसएसडी को किस तरह कनेक्ट करना दिखा दे रहा हूँ, क्योंकि अब यहाँ पर मेरे पास एक्स्ट्रा एसएसडी नहीं थी शो करने के लिए। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि आपकी एसएसडी कैसे आपको इस पर लगानी है। तो बेसिकली आप देख रहे होंगे हीट सिंक है और इसके साथ एसएसडी इस तरह से लगी हुई है। एक्चुअली ये पेस्ट हो जाती है, चिपक जाती है आपस में, तो आप इसे अलग कर सकते हो। देखिए जैसे कि मैंने बताया था रिव्यू में, इस पर Western Digital की ब्लैक सीरीज की एसएसडी लगी हुई, जो हाई स्पीड एसएसडी है, बहुत बढ़िया एसएसडी है ये। तो आप देख रहे होंगे इस तरह से कनेक्ट होती है, आपको मैं बता रहा हूँ नॉर्मली। तो देखिए इस तरह से इंसर्ट होती है और नीचे की तरफ पुश होती है, ठीक है। बस इसकी जगह आपको ये हीट सिंक साथ में लगाना है, तो आपको ये इस तरह से सेट कर लेना। देखिए बेसिकली स्क्रू के लिए जगह बनी हुई है, तो आपको समझ में आ जाएगा स्क्रू जहां पर लगेगा उस होल को आपको मैच करना है ऊपर, तो वहीं पर वो फिट होगी। देखिए आप ऊपर स्क्रू मैच कर सकते हो, ऊपर जो होल है स्क्रू का उसके हिसाब से इसे पहले बैठा के फिर इसको आप लगा सकते हो, मतलब किसी भी तरीके से आप लगाओ। तो मैं बेसिकली इसे पहले एसएसडी को लगा देता हूँ, फिर इसको मैच करके लगा देता हूँ। ये एक तरीका बेस्ट है जो आप यूज़ कर सकते हो। तो जहाँ पर आपको लग रहा है कि सेट हो रहा है, जहाँ पर आपका स्क्रू लगने की जगह बन जा रही है, वहाँ पर आपको इसे स्क्रू कर देना है, अब आपको स्क्रू लगा देना है। इसी तरह से राइट साइड भी आपकी एसएसडी सेम इसी प्रोसेस से लगेगी, आपको कुछ अलग प्रोसेस नहीं यूज़ करना है। बस आप स्क्रू कर देंगे, ये सेट हो गई अपनी जगह में। तो राइट साइड वाली भी इसी तरह से सेट हो जाएगी। देखिए फिलहाल मैं ऐसे ही हीट सिंक इसकी वापस लगा दे रहा हूँ, तो कल को जब इसे अपग्रेड करेगा मेरा फ्रेंड तो उस पर हीट सिंक वो चेंज करके लगा के लगा सकता है। इसे भी स्क्रू कर देते हैं। ये चीज़ मुझे अच्छी लगी क्योंकि कंपनी ने एक तो दो एसएसडी स्लॉट्स दिए हैं, प्लस उन्होंने ये हीट सिंक भी साथ में दिया है, वो भी एक अच्छा हीट सिंक दिया है कॉपर वाला, तो वो बढ़िया चीज़ की है एचपी ने। तो कहीं ना कहीं एचपी चाह रहा है कि गेमिंग मार्केट को पूरा अपने हाथ में ले ले। और जैसे कि मैं बताया था, देखिए आपको हीट पाइप्स भी दो दिख रहे हैं। ये सिक्सटीन फिफ्टी वाला मॉडल है जिसपे एनवीडिया सिक्सटीन फिफ्टी ग्राफिक्स कार्ड है, तो आपको यहाँ पर सिर्फ दो हीट पाइप्स दिख रहे हैं।
जब सब लग जाए आपको वापस बैटरी कनेक्ट कर लेनी है, ये ध्यान रखिएगा बैटरी आपको वापस कनेक्ट करनी है। तो हम बैटरी वापस कनेक्ट कर लेते हैं, दोनों तरफ से अंदर इसे इंसर्ट कर लें, पुश कर लें अंदर तरफ, ये लॉक हो जाएगा अपनी जगह में। तो हमारी बैटरी कनेक्ट हो गई है। अब हम इसे वापस से बंद कर लेंगे लैपटॉप को। तो बेसिकली मैं तो रिकमेंड करता हूँ बिना स्क्रू किए आप एक बार इसे ऑन करके चेक कर लो, उसके बाद ही स्क्रू करो। तो मैं अभी स्क्रू नहीं कर रहा हूँ, मैं इसे पहले ऑन करके देखता हूँ कि सब डिटेक्ट हो रहा है कि नहीं सही से। तो मैं ऑन करके बायोस में जाता हूँ। बायोस में जाने के लिए आपको एफ टेन की दबानी है। जैसे एफ टेन की दबाते रहोगे ऑन करके ये बायोस में एंटर कर जाएगा। तो आप बायोस में देख रहे होंगे यहाँ पर ट्वेंटी फोर जी बी रैम दिख रही है अभी, क्योंकि आठ जी बी पहले से थी और सोलह जी बी मैंने अलग से लगाई है, तो twenty four G B total space हो गया अभी रैम। तो आपको यहाँ ट्वेंटी फोर जी बी तक तो नॉर्मली देखिए चल ही रहा है, तो यहाँ अपग्रेड का कोई इशू नहीं है, आप आराम से इसे अपग्रेड कर सकते हो। इवन कि इस पर आप बत्तीस जी बी तक भी अपग्रेड कर सकते हो। तो I don't think आप उतना करोगे, लेकिन सपोर्टेड है ये चीज़। तो हम इसको अपना बूट करेंगे, आराम से अपना यूज़ करेंगे अब इसे। तो सब चेक करने के बाद अब इसे वापस से बंद कर लो, इसके स्क्रूज वापस से लगा सकते हो। तो स्क्रूज लगाने के लिए आपको इसे पहले से सेट करके इसे लॉक कर लेना, आपको थोड़ा प्रेशर डाल के इसे लॉक करना है। चारों तरफ लॉक्स होते हैं, वो लॉक्स हो जाएंगे उसके बाद आपको स्क्रू करना है। तो देखिए इसलिए मैं इस तरह से प्रेशर डाल के इसे लॉक कर रहा हूँ। देखिए चारों तरफ से लॉक हो जाएगा पहले। तो जब ये लॉक हो जाएगा उसके बाद मैं इस पर स्क्रूज करूँगा। अब जहाँ जहाँ स्क्रूज लगे थे वहाँ वापस स्क्रूज रख के इसे स्क्रू कर लो। तो ये था ये प्रोसेस इस लैपटॉप को अपग्रेड करने का। आप रैम और एसएसडी कैसे अपग्रेड कर सकते हो। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं इस तरह के वीडियोस लाते रहता हूँ। Thank you friends, bye bye.